नमस्कार, आज हम आप लोगन के साथ मूंगफली के चिक्की का रेसिपी शेयर करे जाते हैं। तो एक चिक्की का आवाज़ सुन के आप लोगन के अंदाज़ा लग जाई कि चिक्की कितना बढ़िया बन के तैयार भइली है। और बहुत जगह तो एके गजक कहल जाला, हम लोग के यहाँ तो एके चिनिया badampatti कहल जाला। खाए में काफ़ी स्वादिष्ट होले और बहुते झटपट, बहुते कम सामान और कम समय में बन के तैयार हो जाले। तो एके बनावे के लिए बस आपके पास मूंगफली और थोड़ा सा गुड़ और थोड़ा सा घी रही तो आसानी से घर पे बन जाई। तो ये चिक्की बनावे के लिए यहाँ पर हम एक कप मूंगफली का इस्तेमाल कर लें। ये मूंगफली जब कच्ची रही तो एक हल्की आंच पर अच्छे से धीमे धीमे आंच पर भून लें और जब ये अच्छी तरह से भुना जाए तो एक ऊपर का छिलका उतार के थोड़ा सा एक किसी भी कटोरी की पेंदी से दर लें ताकि दो टुकड़ा में हो जाए और जितना आपका मूंगफली है उतना गुड़ रहे के चाहिए। और यहाँ पर थोड़ा सा बोर्ड पर हम घी लगा देते हैं, काहे से कि चिक्की बने के बाद इतना समय ना रहेला कि आप बाद में बोर्ड पर घी लगाई। और यहाँ पर थोड़ा सा बेलन में भी घी लगा लेवे के है। आप चाहें तो एक थाली पर भी जमा सकीला, लेकिन बोर्ड पर बड़े आसानी से और अच्छे से जम जाला। और अब मध्यम आंच पर कढ़ाई रख दें और एक कढ़ाई में एक छोटा चम्मच के करीब घी डाल दें। और जब आपका घी हल्का सा पिघल जाए तो इनमें ये जौन एक कप गुड़ है ओके डाल देवे के है और धीमी आंच पर एक गुड़ के चलाते हुए पिघला लेवे के है। गुड़ के पिघलावे के समय आंच का बहुत विशेष ध्यान रखे के है। आंच थोड़ा भी ज़्यादा ना करे के है, कैसे कि ज़्यादा आंच पर गुड़ जल जाला, गुड़ बहुत ही जल्दी जलेला और जैसे ही जली एकर स्वाद कड़वा हो जाए तो आपकी चिक्की का स्वाद खराब हो जाए। तो प्रयास करें कि एक धीमी से मध्यम आंच के बीच में रख के भुनी। अगर धीमी आंच पर भुना थे तो बहुत अच्छी तरह से भुना भी जाए, जल्दी से पिघल भी जाला और चिक्की का स्वाद बहुत ही बढ़िया बन के तैयार होला। और गुड़ आप अपने पसंद के अनुसार में कम ज़्यादा रख सकीला, लेकिन जितना आपका मूंगफली अगर उतना ही गुड़ आप रखत हई तो एकदम बाज़ार में जैसे चिक्की मिलेले उस तरह का चिक्की आपके बन के तैयार हुई। तो यहाँ पर थोड़ी देर हो गला और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि गुड़ थोड़ा थोड़ा पिघले शुरू हो गला। थोड़ा सा और पका लेवे के तो गुड़ एकदम अच्छी तरह से पिघल जाई। तो मध्यम से धीमी आंच पर रख के पकाते हुए हमके गुड़ के लगभग पाँच मिनट के करीब हो चुकल है। गुड़ अच्छी तरह से पिघल भी गला और गुड़ में ई बुलबुला भी उठे लगला। तो जब आपके गुड़ में इस तरह का बुलबुला उठे लगे तो आप गुड़ के यहाँ पर एक बार चेक कर लें। तो गुड़ के चेक करे के लिए आप कटोरी में पानी ले लें और एक गुड़ में से थोड़ा सा दो तीन बूंद उठा के वो पानी में डालें। जैसे ही आपका आ, गुड़ ठंडा हुई तो आपके पता चल जाए कि आपका गुड़ तैयार है कि ना। तो ये प्रक्रिया करे के समय आप गैस के बंद कर दें, कैसे कि आप ठंडा करके जब तक चेक करब तब तक आपका गुड़ ज़्यादा जल जाई। तो अभी ये गुड़ पूरी तरह से ना तैयार है, खींचे पर एमे धागा जैसन बना था। तो ये गुड़ थोड़ा सा और पकावे के, ज़्यादा ना, बस दो से तीन मिनट और धीमी आंच पर आप पका ले तो आपका गुड़ तैयार हो जाए। तो जब आपका गुड़ इस तरह से दो से तीन मिनट तक पकाए के बाद तैयार हो जाए तो फिर से कटोरी में उसी तरह से जैसे पहली बार हम लोग गुड़ के चेक कर ले रहनी जा, उसी तरह से दोबारा चेक करे के और फिर से चेक करे के लिए पहले गैस के बंद कर दें और फिर एक कटोरी में थोड़ा सा गुड़ का दो तीन बूंद डाली और जैसे ही आपका गुड़ हल्का ठंडा होई तो एक उठा के देखी जब ये खट-खट टूटे लगी तो समझ लें कि आपका गुड़ एकदम तैयार है। तो यहाँ पे आप देख सकत हैं कि ई एकदम खट से टूटा था, आवाज़ भी आवत है अच्छी। तो ई एकदम गुड़ आपका तैयार है। गुड़ तो यहाँ पर हम लोग का चिक्की बनावे लायक एकदम बिल्कुल तैयार है, लेकिन गैस बंद करके हम लोग गुड़ के चेक कर ले रहनी जा। तो फिर से गैस के धीमी आंच पर खोल के बस ये गुड़ के हल्का सा पिघला लेवे के और जैसे ही गुड़ पिघले तो एमे ई जौन एक कप भून के मूंगफली रखल लिया ओके एमे डाल के और एकदम जल्दी जल्दी से मिलावे के। और जब ये मूंगफली अच्छी तरह से मिला के हो जाए तो मिलावे के बाद एके नीचे उतार के भी बढ़िया से मिला लें और मिलावे के बाद जौन बोर्ड पर घी लगा के रखल है उसी पर फटाफट से एके डाल देवे के है। तो अभी जौन है ई चिक्की का मिश्रण हल्का गर्म है तो हाथ के बचाते हुए इस तरह से थोड़ा एक बराबर कर लें और बेलन की सहायता से एक बेल लें। बेलन से बेले से ये एक बराबर हो जाए और जितना मोटा पतला आपके रखे को होगा उस हिसाब से आप बेल लें। तो ई वाली प्रक्रिया थोड़ा आपके जल्दी करे के है, काहे से कि ई चिक्की जौन है बहुत जल्दी सेट हो जाले। तो फटाफट से बेलन से इस तरह से बेल लें और इस तरह से थोड़ा सा एक बगल बगल से एक बराबर भी कर लें। अभी ये मिश्रण गीला है तो बड़े आसानी से बेला जाई, लेकिन जैसे ही कड़क हो जाला तो बिल्कुल भी ना बेलाला। तो जब ये मिश्रण हल्का नरम रहे तभी आप अपने मन चाहे आकार में एक बेल लें, जितना आपके पतला मोटा रखे के होगा। और बेले के बाद देखिए पाँच मिनट के लिए ठंडा होके दें। जब ये हल्का सा ठंडा हो जाए तो चाकू की सहायता से मैं सिर्फ कट लगा लेवे के, जौने आकार में आपके चिक्की का आकार पसंद होगा वो हिसाब से आप चाकू से कट लगा लें। तो इनमें सिर्फ चाकू से निशान डाले के है, बहुत तेज़ काटे के ना हवा, काहे कि निशान डालल रही तो बड़े आसानी से ही निशान के जगह से टूट जाई। और यदि आप निशान ना डलले रह तो ई बिना आकार का टूटी टेढ़ा मेढ़ा। तो अब यहाँ पर लगभग अच्छी तरह से कट लगा के हो चुकल है। तो अब ये मिश्रण के ठंडा होके देवे के कम से कम आधा घंटा के लिए। जब आधा घंटा ही ठंडा हो जाए तो अच्छी तरह से सेट हो जाला, बड़े आसानी से अपने आप निकल जाला। तो यहाँ पर अब आधा घंटा के करीब हो चुकल है। बस चाकू आप धीरे से नीचे से लगाए तबे ये निकल जाई, एकदम अच्छी तरह से ये सेट हो चुकल है। तो यहाँ पर आप देख सकत हैं कि कितना अच्छी तरह से निकल गल, एकदम पूरा का पूरा खड़ा। और जहाँ जहाँ से निशान लगावल है बस वैसे ही थोड़ा सा आप मोड़ दे तो एकदम अच्छी तरह से खट-खट टूट के तैयार हो जाई। और ये चिक्की का किनारा कितना प्यारा लगत है, एकदम बाजार की तरह से। और टूटे की आवाज़ से तो आप लोगन के अंदाज़ा लगी गई हो कि चिक्की कितना एकदम अच्छी बन के तैयार भइल है। ऐसने चिक्की ना आप बाजार से लेके आइला तो तोड़ीला तो खटखट आवाज़ आवेले। तो ये देखिए कितना बढ़िया घर पे ही आप लोगन का चिक्की बाजार वाली बन के तैयार हो गई है। ठंड के मौसम में चिक्की के ज़रूर बना के खाएं, छोटे बच्चों को खाए के दें बना के, बहुत ही फ़ायदेमंद होला मूंगफली और गुड़। तो उस तरह से मूंगफली गुड़ तो बच्चे ना खाल पसंद करेला, लेकिन इस तरह से यदि चिक्की बना के आप दे दें तो बड़े मन से खा लिया, बड़े चाव से चिक्की की कहियाँ।
तो ई चिक्की हम पूरा ठंड भर के मौसम में अपने घर पे हमेशा बनावत रहिला। काफ़ी आसान होला बनावल, आप देखबे कनी है कितना आसानी से ई बन जाला। बस आपके गुड़ पहचाने के आवे के चाहिए। यदि आपके गुड़ पहचाने आवत है तो आपका चिक्की हमसे भी अच्छी बन के तैयार हुई। और ठंडी के मौसम में तो हमें के बनेबे करेला, लेकिन खिचड़ी के अवसर पर हमें के ज़रूर बनाइला। तो खिचड़ी भी आए वाली है, आप भी खिचड़ी के अवसर पर एक ज़रूर बनाई और बना के हमके नीचे कमेंट करके बताएं कि आप लोगन का चिक्की कैसन बनल। तो उम्मीद है कि आज का वीडियो आप लोगन के पसंद आयल हो। यदि वीडियो थोड़ा सा भी अपनी भाषा भोजपुरी में आप लोगन के पसंद आवत है तो वीडियो के लाइक शेयर कमेंट कर बिल्कुल भी ना भूलल करी। और यदि चैनल पर नया है ऐसे और भी प्यारा प्यारा रेसिपी अपनी भाषा भोजपुरी में देखल चाहते हैं तो Bhojpuri sakhi recipe के सब्सक्राइब कर लें। तो हम आप लोगन से मिलत हैं फिर किसी अगली नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।